हेलो दूस्तों गर्भावस्था के दौरान प्रग्नेंट महला को उन सभी चीजों का सेबन करना पहुँ जरूरी होता है जो गर्भ के लिए फायदे मंद हो दोस्तों सलाद खाना उसमें से एक है आज मैं आपको ककड़ी खाने के फायदे बताने जा रहे हूँ ककड़ी खाना प्रग्नेंट महला के लिए कितना फायदे मंद है क्योंकि दोस्तों आपको भी पता है ककड़ी हमेशा नहीं मिलता और मिलता भी है तो वो शहीं नहीं होती यानि जो सीजनेबल चीज है उसका इस्तेमाल आपको जरूर करना चाहिए और सीजन पे ही करना दोस्तों वैसे तो प्रिग्नेंसी के दवरान वजन बरना अच्छी बात होती है पर प्रिग्नेंट महला का वजन जरूरत से ज़्यादा हो जाए तो ये किसी भी प्रिग्नेंट महला के लिए ठीक नहीं होता ककड़ी का सेवन करने से प्रिगनेंट महला के लिए भाइदे मंद होता है क्योंकि ककड़ी में कैलरी कम होती है जो प्रिगनेंट महला के वजन को नियंतलत रखने में मदद करती है और आपकी जरूरतों को भी पूरा करती है तो अगर आप चाहती हैं कि ज़्यादा मोटी भी ना हो और आपका सरीर बैलेंस में रहे तो ककड़ी का सेबन आप जरूर करें प्रिग्नेंट महला के सरीर में पानी की कमी गर्भ के लिए और खुद उनके लिए बहुत नुक्सान दे होता है दोस्तों ऐसे में ककड़ी का सेबन करना उनके लिए बहुत फायदे मंद हो जाता है क्योंकि इसमें पानी की मात्रा मुझूद होती है काफी ज़्यादा होती है जो शरिर में पानी की कमी को भी पूरा करने में मदर करता है साथ ही इसमें इतने सादे मिंदल्स होते हैं वो आपके लिए फायदे मंद होगा तो अगर आप चाहती है कि आपका सरीर ह हाइड्रेड रहे पानी की कमी गर्मी में नहीं हो तो ककड़ी का सेवन आप जरूर करें प्रेग्मिंसी के दोरान कई महिलाओं की पाचन करिया काफी कमजोर हो जाती है जिसकी वज़न से उन्हें तो पहले भूख नहीं लगती उसके बाद कवज ACDT जैसी परिसानिया ज्यादा होने लाती है अगर महिला ककड़ी का सेवन करती हैं तो पेट सम्मन्नी समस्या नहीं होगी उनका पेट भी साफ नेकर क्योंकि ककड़ी में फाइबर मुझूद होता है जो पाचन करिया को दुरुस्त रखने और कवज ACDT जैसी समस्या से भी निजाद दिलाने का काम करता है दोस्तों आपको भी पता है आज कल इम्मुनीटी बढ़ाना कितना ज़रूरी हो गया ताकि हम रोगों से लड़ सके हमारा सरीर जल्दी बीमार नहीं हो हम बीमारी से कैसे बचें ककड़ी एंटी ऑक्सिदेंट गुनों से भरपूर होती है दोस्तों जो अपने इम्मुनीट को बढ़ाने में मदद करती है और प्रेगनेंसी के रोरान बाडी में होने वाले हार्मोनल बदलाव के कारण प्रेगनेंट महला की इम्मुनीटी कमजोर पर जाती है कई बार ऐसा होता है कि बीमार्यां जल्दी लग जाती है अगर वो ककड़ी का सेबन अभी करते हैं उनके के लिए और उनके घर में पल रहे सिसु के लिए संकर्मन से पचे रहने में मदद करेगा तो आपको ककड़ी का सेबन जरूर करना चाहिए ताकि आप बीमार्यों से दूर रह सकें और अपने इम्मुनीटी को बढ़ा सकें दोस्तों घर्भाबस्था के दौरान प्रेगनें दोस्तों प्रेगनिशी के दौरान कई महिलाओ को मूड् स्विक्स की समस्या हो जाती है और कई महिलाओं को तनाव हो जाता है, गुश्या होने लगता है, चिचड़ापन आ जाता है, आलस होने लगता है अगर वो ककड़ी का सेबन करती हैं तो इन सभी समस्याओं से उन्हें निजाद मिल जकती है क्योंकि ककड़ी में बाइटमिन B मौजूद होता है, जो महिला के मूड को बेहतर करने, तनाव को दोर करने और उन्हें खुश रहने में मदद करती है क्योंकि ऐसे गुन होते हैं दोस्तों, जिससे उन्हें मूर स्विंक्स और अन्य परिसानियों से बचाने का काम करती है ककड़ी में बाइटमिन केकी मात्रा भी मौजूद होती है, जो हड्यों के दिए खायदे मन्द होता है ऐसे में प्रिग्नेंट महला यदि इनका सेबन करती हैं, तो गर्भावस्था के दोरान उनकी हड्या मजबूत बनी रहेगी उन्हें ठकान और कमजोदी जैसी परिसानिया भी नहीं होगी और साथिक सिसू की हड्यों के बेहतर विकास में भी यह सहायब होगा दोस्तों, प्रिग्नेंसी के दोरान ब्लड प्रेसर होने की समस्या आम बात होती है जिससे मां और गर्भ में पलभा सिसू दोनों को परिशाने का सामना करना पड़ता है ककड़ी का सेबन करने से इन समस्याओं से निजाद मिलती है क्योंकि कक्ड़ी में मौजूद प्रेसियम ब्लड प्रेसर को नियंतरत रखने में मदद करता है साथ ही कक्ड़ी का सेबन करने से ठरदय को स्ष्थ रहने और कॉलेस्ट्रॉल लेवल को बैलेंस करने में मदद करती है ककड़ी में बाइटमिन C, बाइटमिन B1, बाइटमिन B2, बाइटमिन B3, फोलीकेशिट, पोटेसियम, मैगनिसियम, आयरन और अन्य पोसक टत्तों के मातरा भरपूर होती है दोस्तों और आपको पता है, यह सभी बाइटमिन्स गर्माबस्ता के लिए बहुत जरूरी होता है चाहे आपके लिए, चाहे आपके गर्मे पल रहे हैं सिसों के लिए तो आपको भी ककडी का सेबन जरूर करना चाहिए अगर आप चाहती है कि आपके बच्चे का विकास पेटर तरिके से हो और आपको भी कोई दिकत नहीं होतों तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा आज कल सीजन भी है ककडी का तो क्यों आप ककडी खाना शुरू कर दें और अगर आप खा रही है तो यह बहुत अच्छी बात है क्योंकि इसके फायदे आपको गर्वावस्था के दौरान जरूर लेनी चाहिए और सीजन है तो सीजन म जरूर करें पर एक बात का ध्यान काकडी अगर कर भी हो तो इसका इस्तेमाल आपने बाकी और कोई नुक्सान इसके नहीं है आशा करते हूं यह जानकारी आपको काफी पसंद आए होगी अप लीज इस वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर झान करें सकते हु मुझाब जरूर को लीजए इसकारी आपको कि अन्युक्षाएब हो जापको कि अदू फारो कि अल्व। ऑ लीज़ अवे लीज़ एक बात कॉपको कि अ झाल झाल